दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते होंगे, बड़े लंबे टाइम से Prabhas की मच अवेटेड फिल्म Adipurush का इंतजार हो रहा था और अब जब लंबे टाइम के बाद ये फिल्म सिनेमाघरों में रिलीज हो चुकी है तो फिल्म को देखने के बाद पब्लिक पूरी तरह से भड़क गई है, क्योंकि पब्लिक को बिल्कुल भी पसंद नहीं आ रही है Adipurush. जहां दोस्तों, अगर आप रिएक्शन देखोगे पब्लिक का तो वाकई आप कहोगे कि क्या ये घटिया फिल्म बना दी है फिल्म के मेकर्स ने। दोस्तों, मैं आपको बताता चलूं कि आज इस फिल्म को पूरे इंडिया के अंदर लगभग पैंसठ सौ यानी कि 6500 स्क्रीनों पर रिलीज किया गया है और फिल्म से उम्मीदें थी कि फिल्म बॉक्स ऑफिस पर तूफान मचाएगी और ये सही भी है, क्योंकि फर्स्ट डे पर ही फिल्म ने एडवांस बुकिंग से ये दिखा दिया है कि फिल्म आज पूरे वर्ल्ड में लगभग डेढ़ सौ करोड़ रुपए की ओपनिंग लेने वाली है और फिल्म सिर्फ इंडिया इंडिया से ही कम से कम एक सौ पांच करोड़ रुपए की कमाई करने वाली है। लेकिन आदिपुरुष में Prabhas प्रभु श्री राम की भूमिका में नजर आ रहे तो Kriti Sanon ने माता सीता का किरदार निभाया है, Saif Ali khan ने रावण की भूमिका निभाई है। जैसा कि आप जानते हैं कि फिल्म को लेकर काफी बज़ बना हुआ था और अब फाइनली फिल्म बड़े पर्दे पर जब रिलीज हुई है तो फिल्म को लेकर जैसा माहौल बनाया गया था उस लिहाज से फिल्म ने दर्शकों को बहुत ज्यादा निराश किया है। फिल्म का फर्स्ट हाफ एंटरटेनिंग है, लेकिन अपने खराब वीएफएक्स और खराब एक्टिंग की वजह से ये फिल्म बिल्कुल भी ऑडियंस पसंद नहीं कर रही है। कुछ लोगों ने तो यहां तक कह दिया है कि ऐसी घटिया फिल्म हमने आज तक नहीं देखी, क्योंकि अभी भी बाहुबली में घुसे हुए हैं Prabhas. Prabhas की कोई खास एक्टिंग हमें ज्यादा पसंद नहीं आई है और Kriti Sanon बिल्कुल ऐसा लगा ही नहीं कि वो माता सीता है। तो यहां पे जिस तरह के ऑडियंस के रिव्यूज आ रहे हैं तो मुझे लगता है कि अब ये फिल्म के लिए बहुत बुरी खबर होने वाली है, क्योंकि यहां पे अगर देखा जाए तो पूरी तरह से रामायण का मजाक बना दिया है। यहां पे बहुत सारे लोगों ने प्रतिक्रिया दी है कि रामायण को अच्छे तरीके से नहीं दिखाया गया है, कहीं ना कहीं रामायण का मजाक बनाया गया है। लेकिन अब अगर आपने फिल्म देख ली है तो आपको कैसी लगी ये फिल्म, अपनी राय आप हमें कमेंट में जरूर दीजिएगा।